जी, सबसे पहले तमाम मीडिया बंधु को बहुत बहुत धन्यवाद, आभार कि 60-40 नाय चलतो आंदोलन को पिछले पाँच महीनों से लगातार जन जन तक प्रसारित करने में अहम योगदान दे रहे हैं। और 60-40 नाय चलतो महाजन आंदोलन का ऐलान झारखंड स्टेट स्टूडेंट यूनियन ने 10 मई से 11 जून तक 31 दिवसीय ऐलान किया है। और हमारा प्रथम चरण में झारखंड के तमाम इक्यासी माननीय विधायक और 14 माननीय सांसदों से समर्थन प्राप्त अभियान चल रहा है, जिसका आज पाँचवें दिन है। और पूरे राज्य भर के तमाम विधायकों और सांसदों का हम लोग का पूरा जोर शोर से समर्थन भी मिल रहा है। अभी तक कुल हम लोग का कई मंत्री और विधायक का समेत लगभग सत्ता पक्ष के भी आठ विधायक का समर्थन लिखित रूप से मिला है। और यह जो साठ चालीस नए चलतो है, यह हम लोग विधायक और सांसद को जा जा के पूछ रहे हैं कि साठ चालीस चलतो कि ना चलतो। तो साठ चालीस ना चलतो, और अगर साठ चालीस चलतो रहता तो ये झारखंड का गठन ही क्यों हुआ था? और ये तमाम वैसे विधायक साठ चालीस नए चलतों को समर्थन दे रहे हैं जो विधायक का दिमाग, मानसिकता सब सही चल रहा है और अपने को दूर दृष्टि में देख पा रहे हैं और किसी भी बाहरी प्रेम के माया जाल में फंसे हुए नहीं हैं। वैसे तमाम विधायक हमें लिखित रूप से समर्थन दे रहे हैं। चूँकि साठ चालीस नाय चलतो महज यह नौकरी और वैकेंसी और नियुक्ति की लड़ाई नहीं है, बल्कि यह नौकरी, नियुक्ति और वैकेंसी के साथ साथ यह माटी की लड़ाई है, यह जल जंगल जमीन बचाने की लड़ाई है, यह भाषा, संस्कृति, रीति रिवाज, पहचान को संरक्षण करने की जरूरत है, की लड़ाई है। तो मैं तमाम वैसे विधायक और सांसदों को धन्यवाद देता हूं जो लिखित रूप से समर्थन दे रहे हैं। और जो विधायक और सांसद हमारे क्रांतिकारी साथियों को जो समर्थन, लिखित रूप से समर्थन लेने जा रहे हैं, उनको कोई टाल मटोल कर रहे हैं, आनाकानी कर रहे हैं, किंतु परंतु बट का हवाला दे रहे हैं कि आ जाइए कल आइए कह रहे हैं, उसको हम साफ तौर पे कह देना चाहते हैं कि वह साठ चालीस नए चलतों का विरोध कर रहे हैं और वह कहना चाहते हैं कि साठ चालीस चलतो और साठ चालीस चलतो कहना चाहते हैं, अर्थात वो नीति के तहत हमारा नौकरी को बेचना चाहते हैं, हमारा माटी को गिरवी रखना चाहते हैं, हमारा जल जंगल जमीन, हमारा भाषा संस्कृति को बेचना चाहते हैं और वह दूरदृष्टि नहीं देख पा रहे हैं। तो आज वो तमाम विधायक तय करे कि वह इस वक्त में पूरे राज्य के लोग टकटकी नजरों पे देख रहे हैं और तमाम विधायक संसद को यह वक्त परीक्षा लेने का है कि कौन विधायक के लिए आज उसका निजी स्वार्थ में इम्पोर्टेंट है, कि उसका कुर्सी इम्पोर्टेंट है, कि उसका बाहरी भूमाफिया के हाथों यहाँ नौकरी बेचना, खनिज संपदा बेच करके अपना पॉकेट भरना इम्पोर्टेंट है, कि यह राज इम्पोर्टेंट है, या माटी इम्पोर्टेंट है, या जल जंगल जमीन भाषा संस्कृति इम्पोर्टेंट है, वो तय करना होगा। और ये आज समाज के लोग झारखंड के पांचों प्रमंडल के 24 जिला के 81 विधानसभा के लोग देख रहे हैं और जो विधायक कहेंगे 60-40 चलतो, हम आज कह देते हैं यह 60-40 नहीं चलतो, यह एक आंधी है, यह एक जन आंदोलन है, यह कोई पार्टी और नेता के नेतृत्व में नहीं हो रहा है, यह जनता के नेतृत्व में हो रहा है। और तमाम क्रांतिकारी स्वेच्छा से ही कड़की धूप में गमछा बांध बांध करके, सत्तू पी पी करके समर्थन लेने के लिए जा रहे हैं। वो 2024 में हम कहेंगे, जो अभी 60-40 चलतो कहेगा, वैसे विधायक सांसद को कहेंगे 2024 में विधायक और सांसद के रूप में नहीं चलतो और 60-40 नहीं चलतो के आंधी में सब के सब विधायक और सांसद उड़ जाएंगे, उड़ जाएंगे, कोई नहीं टिकेंगे। क्योंकि यह कह रहे हैं झारखंडियों को नौकरी दे रहे हैं। अरे मान के चलिएगा, ऐसे बुड़बक बना रहे हैं कि देवेंद्र नाथ महतो को एक मास्टर डिग्री दे रहे हैं ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से 99% के साथ, लेकिन उसमें देवेंद्र नाथ महतो का नाम ही नहीं है। तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का हो चाहे 99% का मार्कशीट हो जिसमें देवेंद्र नाथ महतो का नाम नहीं हो, वो मेरे लिए कैसा सर्टिफिकेट होगा। उसी प्रकार कभी कहते हैं 26,000 बहाली, कभी कहते हैं 4 लाख बहाली, कभी कहते हैं 5 लाख बहाली, लेकिन तृतीय और चतुर्थ वर्ग में झारखंड शब्द का जिक्र नहीं है। अब बताइए मीडिया बंधुगण, जो झारखंड यहाँ के हमारे पूर्वजों ने खून बहा करके लिया है, उस झारखंड राज्य के तृतीय और चतुर्थ वर्ग की नौकरी के विज्ञापन में झारखंड के शब्द को गायब कर दिया गया है। तो आज हम कह देना चाहते हैं कि ऐसे गद्दार विधायक और सांसद जो बाहरी भूमाफियाओं के माया जाल में, बाहरी ताकतों के माया जाल में फंसे हुए हैं, अगर ऐसे ही लोगों के सत्ता हाथों पे सत्ता रहेगा तो ये लोग आने वाले दिनों में भारत का मानचित्र से झारखंड को भी गायब कर देंगे। इसीलिए तमाम झारखंड वासियों से हम निवेदन करते हैं कि हमारा 25 मई को विधायक और सांसद समर्थन प्राप्त करने का अंतिम तिथि है, यानी हमारे पास और सिर्फ 9 दिन बाकी है। 9 दिन के अंदर अंदर राज्य के तमाम 81 विधायक और 14 सांसद को हमें बाध्य करना है कि एक स्वर में सबको कहने को बाध्य करना है कि 60-40 नहीं चलतो, 60-40 हकमार नीति नहीं चलतो, बाहरी नीति नहीं चलतो, ये हमें मजबूर करना है। इसलिए आप लोग आगे आके जल्द से जल्द जहां जहां विधायक सांसद को बकाया है वो सब जल्द से जल्द पूरा करें और इस राज्य को बचाने का काम करें। क्योंकि यह राज्य आने वाले दिनों पे भू माफिया का जो यह टकटकी नजरों में यह टिकी हुई है, यहाँ के यहाँ के जल जंगल जमीन को बेचने के लिए, और जो यहाँ के पर्व है, त्योहार है, यहाँ के माघे पर्व है, बाहा पर्व है, बा पर्व है, सरहुल पर्व है, सोहराई पर्व है, मांडा पर्व है, भोक्ता पर्व है, जो झारखंडियों का पहचान है, उसको मिटाने का एक साजिश और षड्यंत्र रचा जा रहा है, जिसको हम लोग मिटने नहीं देंगे। और यह मैं मैं फिर से अपील करना चाहता हूं तमाम राज्यवासियों की तरफ से कि एक शब्द नहीं बदल पा रहे हैं विज्ञापन पे, और यहाँ के मुख्यमंत्री कभी 1932 का नाम से गुमराह कर रहे हैं, कभी आदिवासी मूलवासी जल जंगल जमीन का नाम से गुमराह कर रहे हैं। तो अब ये सब नहीं चलेगा। हम सीधे तौर पे कह रहे हैं कि ये हमारा तमाम जो विधायक और सांसद का लिखित समर्थन प्राप्त पत्र जो आएगा, यह कोई महज उलूल जुलूल कार्यक्रम नहीं है। ये तमाम समर्थन पत्र को लेकर के हम लोग महामहिम राज्यपाल महोदय के समक्ष रिपोर्ट प्रस्तुत करेंगे। आदरणीय विधानसभा अध्यक्ष यानी स्पीकर महोदय के समक्ष हम लोग बहुमत सिद्ध करेंगे और इस राज्य को एक साथ कहेंगे कि 60-40 नहीं चलतो तो नहीं चलतो, और जो भी विधायक सांसद इसमें समर्थन देने में आनाकानी करेंगे, हम तमाम झारखंडियों से अपील करना चाहते हैं कि उसको चिन्हित करिए, चिन्हित करिए, चिन्हित, और उसको ट्रोल करिए, उसको टारगेट करिए, उसका सामाजिक बहिष्कार करिए। अब देखने की समय नहीं है। अब जो है कि झारखंड राज्य बार बार नहीं लड़ेगा, एक बार लड़ रहा है तो एक बार आर और पार की लड़ाई है ये। इसीलिए इस टाइम में ना चेहरा इंपॉर्टेंट है, ना पार्टी इंपॉर्टेंट है, ना व्यक्ति इंपॉर्टेंट है। इस टाइम अगर इंपॉर्टेंट है तो सिर्फ और सिर्फ स्टेट इंपॉर्टेंट है, पॉलिसी इंपॉर्टेंट है, और हमारा 60-40 नाय चलतों का आंदोलन यह राज्य को बचाने का संजीवनी बूटी है। और इस लड़ाई को अंजाम तक हम लोग हर हाल में पहुंचाएंगे, चाहे हमें एफआईआर झेलना पड़े, चाहे हटवार जेल जाना पड़े, चाहे हमें शहीद होना पड़े, जो होना पड़े, समस्त झारखंड अभी झारखंड का इतिहास में पहली बार झारखंड के तमाम पांचों प्रमंडल, चाहे संथाल परगना प्रमंडल हो, कोल्हान प्रमंडल हो, उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल हो, दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल हो, पलामू प्रमंडल हो, तमाम प्रमंडल अगर एक साथ खड़ा होकर के कोई लड़ाई लड़ रहे हैं तो ये साठ चालीस नए चलतों का ये आंदोलन को लड़ रहे हैं और ये अंजाम तक पहुंचे।
बहुत सारी प्रश्न हो चुकी है और हम लोग फिलहाल पॉइंट्स पे आते हैं। पॉइंट्स पे आते हैं, साठ चालीस ना चलतो। हम लोग बार बार ये डिमांड कर रहे हैं कि साठ चालीस नहीं चलतो। ये तेईस साल गुजर चुका है, ये आंदोलन तुरंत हमें नहीं मिलने वाला, सफल नहीं होने वाला। इसके लिए हमें लगातार संघर्ष एड़ी चोटी का हम लोग को ताकत लगाना होगा, तब जाके ये रिजल्ट मिलेगा। अभी तो ये तीन चरणों का हमने आह्वान किया, ये अभी पहला ही चरण है। इससे पहले हम लोग जो आंदोलन कर रहे थे उसका प्रतिक्रिया स्वरूप कैलेंडर आया और उसके बाद जस्ट दो सप्ताह पहले की बात है, उसके पे, उसके पीछे अगले दिन में जेपीएससी का नोटिफिकेशन आने का कुछ खबर आया। तो आज भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रहा है, तो कल न परसों जरूर छात्रों को शांत करने कुछ तरह का विज्ञापन निकाला जाएगा। मैं पॉइंट्स पे आता हूँ, साठ चालीस नहीं चलतो। आ, बात ऐसा है कि देखिए ये भारत जो है, देखिए फर्स्ट और सेकेंड ग्रेड में आप बैरियर नहीं लगा सकते हैं, लेकिन थर्ड और फोर्थ ग्रेड में कई राज्यों ने इसको बैरियर लगाया है, ठीक ना। आप देखिएगा बिहार, उत्तराखंड, छत्तीसगढ़ तमाम राज्यों में जाइएगा तो वहाँ पर लिखा हुआ रहता है कि यहाँ का स्थानीय निवासी होना अति आवश्यक है, ठीक है। लेकिन झारखंड में क्या है कि यहाँ पर भारत का नागरिक लिखा जा रहा है, ये कहीं से भी झारखंड के छात्रों के लिए स्वीकार नहीं है। और जो भी राज्य इस तरह का कर रहे हैं कि अस्थायी निवासी, तो इसके पीछे है फेडरल कॉन्सेप्ट है, जिससे हमारे संविधान में लिखा हुआ है कि भारत राज्यों का संघ है, यानी कि भारत जो बना है राज्य से मिलकर बना है और ये संघ बनाता है। तो ये जो जितने भी राज्य कर रहे हैं कि राज्यों के स्थानीय निवासी को लिए आरक्षित कर रहे हैं, तो हम ये भी कहना चाह रहे हैं कि आप इसको स्थानीय शब्द जोड़िए, झारखंड का स्थानीय स्थानीय शब्द जोड़िए। आप कहते हैं कि लोकतंत्र खतरे में है, संघ संघ सर, संघीय ढांचा खतरे में है। अरे यार, आपके पास पावर है तो आपके पास पावर है तो आपको राज्य सरकार है, राज्य सरकार को तरजीह दी गई है, आप तरजीह दे के आप झारखंड के लोगों के लिए आपको काम करना होगा। आप आनंद फान में उल्टा पुल्टा कानून बना रहे हैं, उल्टा पुल्टा कानून बनाने के बावजूद आप राजभवन से वापस हो जा रहा है, राजभवन से वापस हो जा रहा है तो आप उसको पुनः विधानसभा में लेके उसको पुनः पास नहीं कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं सरकार सरकार में अस्पष्टता नहीं है। हम लोग कहना चाह रहे हैं कि आप लोगों ने प्रश्न किया कि कहाँ निष्कर्ष निकला है, तो ये तेईस साल गुजर चुकी है, ये हमें चुटकी में नहीं मिलने वाला है। ये जो साठ चालीस की जो नीति है ये चुटकी में नहीं हटने वाला है। अभी हमें लगातार इसको जन आंदोलन, एक गांव के लोगों को में ये जहन में जाना चाहिए, तब ये आंदोलन सफल हो सकता है। ये चुटकी में आंदोलन सफल नहीं होने वाला। और हम सभी दर्शकगण से मैं अनुरोध करना चाहूँगा कि आप साठ चालीस को लेकर आपको इसको आना होगा। ये पहला चरण में हम लोग मुख्यमंत्री, जितने भी सांसद या प्रतिनिधि हैं, हम उसको ज्ञापन सौंप रहे हैं और दूसरे चरण में हम लोग तमाम झारखंड के बाजार चौक चौराहा में है, हम लोग तो प्रदर्शन करते कहाँ, राजभवन में करते, रोड में करते, लेकिन हम दूसरा जो चरण है वो ढोल नगाड़े के साथ बाजार में जाएंगे और तीसरा चरण में हम लोग उसको और बृहद देंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।